नमस्कार दोस्तों, विविद भारती की पुरानी यादों में आपका स्वागत है दोस्तों समय बहुत बदल गया, पुराने दोर से आज हम आधुनित्ता के दोर में आ चुके हैं लेकिन दोस्तों क्या आज जिंदगी में वो सुकून है जो पुराने दोर में था दोस्तो जिसने भी दोनों दोर को देखा होगा उसका जवाब तो सायद नहीं ही होगा दोस्तो आज हम अपने सुक्चैन को छोड़ कर भागम भाग भरी जिन्दगी जी रहे हैं दोस्तो इस विशेपर हम ज़्यादा विस्तार में नहीं जाएंगे और आते हैं हम अपने विशेपर और इस बात की सुरुवात उस दोर से करते हैं जब रेडियो का बोल बाला था और उस दोर में रेडियो ही मन्रुण्यन का सबसे बड़ा माध्यम था दोस्तो 60 के दसक में रेडियो पर एक बहुत ही बहतरीन प्रसारण सेवा की सुरुवात हुई ए प्रसारण सेवा सुरू होते ही लोगों की पहली पसंद बन गई और उस प्रसारण सेवा का नाम था विविद भारती दोस्तों विविद भारती पर उसके सुरुवाती दोड से ही एक से एक यादगार कारक्रम आया करते थे और लगातार आते रहे हैं जैसे हवा महल कारकरम हो, गीत माला हो, जै माला हो, सखी सहेली हो, मन्थन कारकरम हो, सभी कारकरम एक से बढ़कर एक थे लेकिन विविभाती के जिस कारकरम ने सबसे ज़्यादा उचाई छुआ ओ कारकरम था 90 के दसक में सुरू हुआ कारकरम हिलो फरमाईस, दोस्तों हिलो फरमाईस कारकरम सुरू होते ही लोगों का सबसे ज़्यादा पसंदीदा कारकरम बन गया इस कारकरम में हम फोन के माध्यम से पहले तो प्रोग्राम के प्रस्तुत करता से खूप सारी बाते किया करते थे और प्रोग्राम के प्रस्तुत करता अंत में हमसे हमारी पसंद का गाना पूछते थे और ओ गाना हमें सुनवाते भी थे तो दोस्तों आईए उसी हेलो फरमाईश कारकरम की यादे एक बार फिर से ताजा करते हैं और एक बार फिर से सुनते हैं कारकरम हेलो फरमाईश तो दोस्तों आईए सुरू करते हैं हलो फरमाईश हलो फरमाईश पर नमस्ते आपका कैसा चल रहा है क्या कर रही है इंदनों आप सुने हम तो अभी मंदिल से आये हैं जाय रहे हैं काम करने तो मुझे गाना सुनवा देगे जी बताईए कौन सा गीत सुनेंगे आप दाता फिल्म का विदाई वाला सुना देगे दोस्तों अब लेता हूँ आप लोगों से विदाई जै हिंग जै भारत